इस जीवन में ना भगवान ने हमें इसलिए भेजा इस तर्थी पे इसलिए भेजा है ताकि हम आ करके अपना जो रोल मिला है ना फैक्ट जो मलब हम जिसलिए पैदा हुए हैं उस कर्म को हम पूरा कर सके किसी को कोई रोल मिला है किसी को कोई रोल मिला है किसी को कोई एक्टिंग का रोल मिला है किसी को डांसर का रोल मिला है ये सारे रोल हमें ही करना है हर किसी को अलग-अलग तरीके से मिला है और हर किसी को अलग-अलग फिल्ड में जाकर के करना है इस बात को आप समझ जाएंगे तब लगेगा आपको सबसे पहले इस बात को समझने के लिए बिल्कुल ठंडे दिमाग की जुरुत होती है जल्दी बाजी में नहीं आप जब इसको बड़े ध्यान से समझेंगे न क्यार ये दुनिया में जितने भी इनसान हैं जितने भी लोग हैं ये हर किसी को अलग-अलग रोल मिला है वो रोल अपना निभा रहे हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से जो इनसान बिल्कुल अच्छे तरीके से निभाता है वो आगे चला जाता है जो इंसान उसको अच्छे तरीके से नहीं निवावाता है वो पीछे रहा जाता है पीछे रहा जाता है ऐसे बहुत लोग मैंने देखे हैं जो कमेंट में ऐसे ऐसे गंदे सब्द का इस्तमाल करते हैं न दोस्तों बना दुखता है यार मन में मैं सोचता हूँ यार मतलब दुनिया में क्या यार ऐसे भी लोग हैं जिनको ये मतलब नोलिज वाली जो सिक्षा वाली ग्यान है जो मतलब experience में कोई लड़का आपको बता रहा है उस पे भी आप लोग गंदे गंदे comment करते हैं लेकिन वो पढ़के मैं हस लेता हूँ सहद उनको ये बात समझ में नहीं आएगी मैं कितना भी समझाओंगा न मेरे जैसे कितना भी यार के टूल आ जाएंगे उनको ये बात समझ में नहीं आने वाली है तो दोस्त अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो वाकई आप में तो कोई न कोई ऐसी बात तो जरूर है कोई न ऐसे कोई न कोई मतलब एक ऐसी सक्ति तो आपके अंदर जरूर है तभी आपने इस वीडियो को यहां तक वाच किया है मेरी कामना है उस उपरवाले से उस परमेशवर से कि आपकी हर एक मनोकामना पूर्ण करें और आप जिस मुकाम को पाना चाहते हैं जिस मंजिल पर जाना चाहते हैं वो मंजिल की रास्ता आपने आप को ज़्चा पूल ढạn आपके लिए बगवान खुदी खोल दे चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही तत्त के लिए जाहिए जाहिए बार